नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। रामनवमी के जुलूस के बाद जो है बिहार शरीफ और सासाराम में जिस कदर से हिंसा भड़कता है, जिस तरह से जो है वहाँ तनावपूर्ण स्थिति पैदा हो जाती है, जिसके बाद आज पांचवें दिन तक वहाँ इंटरनेट उपलब्ध नहीं करवाया गया है, इंटरनेट बंद है। और बता दें कि आज से दो बजे तक वहाँ की जो दुकानें हैं वो खोली जाएगी। इतना ही नहीं, बिहार पुलिस लगातार इस पूरे मामले की छानबीन कर रही है, इस मामले पर जांच कर रही है, क्योंकि बिहार से लेकर देश भर की राजनीति जो है वो गरमाई हुई है। लगातार राजनेताओं का तंज इस पूरे मामले पर बिहार सरकार पर आ रहा है। भाजपा लगातार, आपको बताया, बिहार विधानसभा के सदन की कार्यवाही के वक्त भी भाजपा की तरफ से लगातार बिहार सरकार पर हमला बोला गया। खुद नीतीश कुमार इस मामले पर भी जो है वो अपनी प्रतिक्रिया दिए। और आपको बताएं कि अब जो बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है वो ये है कि आज पाँच दिन हो गए हैं और पाँच दिन तक इंटरनेट उपलब्ध नहीं है, इंटरनेट बंद है। और आज से, हालांकि आज से दो बजे तक दुकानें खोली जाएंगी और अब तक कुल एक सौ तिहत्तर लोग जो है गिरफ्तार हो गए, यानी एक सौ तिहत्तर उपद्रवियों को गिरफ्तार किया गया। और आपको बताएं इस इस मामले की पूरी जो जांच है वो खुद जेएस गंगवार यानी जो एडीजी मुख्यालय जेएस गंगवार वो कर रहे हैं, बिहार डीजीपी आरएस भट्टी कर रहे हैं। बाकायदा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस पूरे मामले की जानकारी दी कि अब तक कितने लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और बिहार पुलिस इस पूरे मामले में कितने। रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान हुए उपद्रव के बाद बिहार शरीफ और सासाराम में व्यवस्था धीरे धीरे पटरी पर लौट रही है। अभी तक एक सौ तिहत्तर लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इंटरनेट सेवा शुक्रवार से ही बंद है। बच्चों के स्कूल कोचिंग को भी चार अप्रैल तक बंद रखने का निर्देश दिया गया था। केंद्रीय सुरक्षा बलों के साथ स्थानीय प्रशासन चप्पे चप्पे पर मुस्तैद है। केंद्र ने बिहार में शांति व्यवस्था बहाल करने के लिए केंद्र सशस्त्र पुलिस बल यानी सीएपीएफ की दस बटालियनों को भेजा है। आपको बताएं, सासाराम में सोमवार को सुतली बम फेंक कर फिर से माहौल बिगाड़ने की कोशिश की गई। हालांकि बिहार शरीफ में पिछले चौबीस घंटे में किस, कहीं भी किसी तरह के वारदात की सूचना नहीं है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से हाई लेवल मीटिंग के बाद राज्य के डीजीपी आरएस भट्टी रविवार की देर शाम बिहार शरीफ पहुंचे और गगन दीवान समेत अन्य मोहल्लों में जाकर स्थिति की जानकारी ली। उन्होंने पुलिस पदाधिकारियों को उपद्रवियों से सख्ती से निपटने का आदेश दिया। उन्होंने कहा कि दोषी किसी भी कीमत पर बचना नहीं चाहिए। नालंदा के डीएम शशांक शुभंकर ने सोमवार को आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान बताया कि धीरे धीरे हालात सामान्य हो रहा है। शहर के लहेरी व बिहार थाने में आपको बताया पंद्रह मामले दर्ज किए गए हैं। डीएम ने बताया कि प्रशासन व केंद्र सुरक्षा बल के कमान संभालते ही जिले में शांति का माहौल कायम हो गया है। मंगलवार सुबह से दो बजे तक दुकानों को खोलने का निर्देश भी दिया गया है। इसके बाद केंद्रीय बलों द्वारा शहरी क्षेत्रों में सख्ती बरती जाएगी। बता दें, वहीं रोहतास जिले के सासाराम में रामनवमी की जुलूस के बाद हिंसा मामले में पुलिस ने अभी तक तीन प्राथमिकी कर तिरालीस लोगों को गिरफ्तार किया है। अन्य की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। रोहतास जिले के एसपी विनीत कुमार बताते हैं कि शहर में फिलहाल स्थिति शांतिपूर्ण है। उपद्रवियों की गिरफ्तारी के लिए सघन छापेमारी की जा रही है। एएसपी ने बताया कि रामनवमी के बाद हिंसा को पुलिस के द्वारा नियंत्रित भी कर लिया गया है। बता दें कि रामनवमी जुलूस के बाद दो पक्षों में झड़प के बाद स्थिति काफी तनावपूर्ण हो गई थी। इसके बाद उपद्रव ने उग्र रूप धारण कर लिया था। दोनों समुदायों की दुकानों में आगजनी व तोड़फोड़ की घटनाएं हुई। एसपी ने कहा कि उपद्रवी तत्वों की पहचान कर अधिक से अधिक गिरफ्तारी सुनिश्चित की जाएगी। प्रभावित क्षेत्रों में लगातार इंटरनेट मीडिया पर भी निगरानी रखी जा रही है। किसी भी तरह के भ्रामक खबर, तस्वीर या वीडियो जिससे आपसी सौहार्द, सांप्रदायिकता या शांति व्यवस्था बाधित न हो, इस पर भी प्रशासन की पैनी नजर है। देखिए, पुलिस लगातार चप्पे चप्पे पर पैनी नजर बनाए रखी हुई है इस पूरे मामले में, ताकि सासाराम और बिहार शरीफ यानी नालंदा में फिर से जो तनावपूर्ण स्थिति उत्पन्न हुई थी वो फिर से ऐसी कोई स्थिति उत्पन्न ना हो। हालांकि आज पांचवें दिन तक इंटरनेट बंद है, इंटरनेट बहाल नहीं किया गया है, लेकिन आज से दो बजे तक दुकानें खोल दी जाएंगी। चार तारीख तक यानी चार अप्रैल तक सरकारी, प्राइवेट स्कूल या कोचिंग जो संस्थान है यानी इंस्टीट्यूशंस हैं उसे भी बंद किया गया था। फिलहाल इस पूरे मामले में जो कुछ भी Update सामने आएगी, डीजीपी आरएस भट्टी या एडीजी मुख्यालय जेएस गंगवार जो कुछ भी Update साझा करेंगे, इसके साथ हम आपके सामने हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दे इजाजत, धन्यवाद।